दोस्तों, अगर आप चाहते हो कि टीम इंडिया 2019 का वर्ल्ड कप जीते तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें। बैटिंग करते हुए धोनी के अंदर का कप्तान जागा और वह बांग्लादेश की फील्डिंग सेट करने लगे। कल का दिन महेंद्र सिंह धोनी का था। कल का दिन यानी 28 मई का टीम इंडिया और बांग्लादेश के बीच वार्म अप मैच था। धोनी ने बांग्लादेश के खिलाफ शानदार 113 रन मारे, वो भी 78 गेंदों पर। इस दौरान धोनी के बल्ले से 7 छक्के और 8 चौके निकले। धोनी के 113 रन और kl rahul के 118 रनों की बदौलत टीम इंडिया का स्कोर 50 ओवर में 360 पहुंच गया। मगर टीम इंडिया की पारी के दौरान एक मजेदार चीज हुआ, वह कि यह पारी 29वें ओवर में जब धोनी बैटिंग कर रहे थे तो एक मजेदार वाकया सामने आया। धोनी स्ट्राइक पर थे, गेंद स्पिनर सबीर रहमान के हाथ में थी। पहले गेंद फेंकने के लिए रहमान ने रनअप लिया और धोनी ने एकदम से बॉलर को रोक दिया। धोनी ने बॉलर को इशारा किया कि फील्डिंग गलत जगह पर तुमने खड़ी की है, उसे मिड विकेट से हटाकर स्ट्राइकर लेग पर लगाओ। यह देखकर गेंदबाज ने तुरंत फील्डिंग को धोनी के अनुसार लगाया। हैरान की बात यह है कि बांग्लादेश ने अपना फील्डर वहां से हटा भी लिया। यह देखकर मैदान पर मौजूद दर्शक समेत कमेंट्री बॉक्स में कमेंटेटर्स और सोशल मीडिया पर धोनी के फैंस की मौज हो गई। लोग ढाढाकार ट्वीट करने लगे। धोनी शायद कुछ देर से ही नोटिस कर रहे थे कि बांग्लादेश की टीम गलत फील्डिंग सेट कर रखी है। वह अपने अंदर के कप्तान को मार नहीं सके और बांग्लादेश को यह सलाह दे दी कि गलत जगह फील्डिंग खड़ा किया है। जैसा धोनी टीम इंडिया के लिए स्टेप के पीछे खड़े होकर कोहली की फुल हेल्प करते हैं, वैसे ही धोनी ने यह भी बांग्लादेश की हेल्प की। वैसे दोस्तों, आप हमें नीचे कमेंट करके बताओ कि धोनी का यह फैसला आपको कैसा लगा। फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो पर लाइक का बटन दबाएं और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। यदि आपका कोई सुझाव हो तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करके जरूर बताएं और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया।